तो भाई लोग कैसे हो आप? उम्मीद करते हैं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। Tecno Spark 8 Pro smartphone को मैंने यूज़ कर रहा हूँ लगभग 60 डेज से ज़्यादा टाइम, और आप लोग जानते होंगे एक स्मार्टफोन को अगर एक यूज़र 16 डेज से ज़्यादा टाइम यूज करता है तो उसको ऑटोमेटिकली पता चल जाता है उस स्मार्टफोन के अंदर जो अच्छा रहता है, जो बुरा ही रहता है। मेरे को भी पता चल गया स्मार्टफोन के अंदर जो अच्छा रहने वाला है, जो प्रॉब्लम रहने वाला है। तो इसलिए आज इस वीडियो में स्मार्टफोन का फुल रिव्यू आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, प्रोस एंड कॉन्स के साथ, और उसके बाद मैं आपके साथ शेयर करूंगी स्मार्टफोन कैसा होने वाला है आपके लिए। वो जानने के लिए वीडियो को स्किप मत करके एंड तक ज़रूर देखते रहना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग को एक गुड न्यूज़ देना चाहता हूँ। इस चैनल में फाइनली 5K सब्सक्राइब कंप्लीट हो गया, तो आप लोगों की सिर्फ सपोर्ट की वजह से। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग और भी ज़्यादा सपोर्ट करोगे, मुझे थोड़ा आगे ले जाओगे। इसी तरह आप लोग मुझे सपोर्ट करना, और आपका चैनल मेरा भी चैनल है, सबका चैनल है। न्यू न्यू स्मार्टफोन का रिव्यू तो आता रहता है, उसके लिए ज़रूर इंतज़ार करना और थोड़ा सपोर्ट करना, आगे ले जाना आप लोगों का इस चैनल को। तो चलिए बिना टाइम लेते हुए आज का वीडियो स्टार्ट करता हूँ। तो सबसे पहले मैं डिज़ाइन से स्टार्ट करना चाहता हूँ। डिज़ाइन मेरे को अच्छा लगा क्योंकि बैक साइड में प्रोवाइड करे पॉलीकार्बोनेट का बॉडी, और पॉलीकार्बोनेट बॉडी होने के बाद भी जो डिजाइन प्रोवाइड करे बहुत बढ़िया सा। जब मैंने हाथों में लेकर यूज किया था वहाँ पे मेरे को कुछ भी प्रॉब्लम नहीं दिखाई दिया था, हाथों में बहुत अच्छी तरीके से स्मार्टफोन फिट हो गया था। और बैक साइड में थोड़ा टेक्सचर फिनिशिंग मिलता है, इसलिए कैचेस वगैरह तो बहुत जल्दी नहीं आ रहा था, लेकिन यहाँ पे कैमरा बाम के ऊपर कैचेस वगैरह बहुत जल्दी आ रहा था क्योंकि हाथों का निशान वगैरह। इसलिए मैं कहना चाहता हूँ अगर अपने स्मार्टफोन को यूज करो और ख़रीदने के बाद भी यूज करना चाहते हो तो ज़रूर बैक केस लगा के यूज करना। और स्मार्टफोन आने वाला है फुल व्यू डिस्प्ले के साथ, क्योंकि मिडिल में आपको एक 500 सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। तो लुक मुझे ऑब्वियसली बहुत अच्छा लगा। और डिस्प्ले के बारे में बात करें तो यहाँ पे 6.8 inch full HD plus resolution का आईपीएस डिस्प्ले देखने को मिलता है, जहाँ पे मिल जाता है फुल व्यू डिस्प्ले। और इसका बेजल्स नीचे जो चेन काफ़ी छोटा होने वाला है, सिंपल सिक्सटी एस रिफ्रेश रेट के साथ आने वाला है। और सिक्सटी एस का जो रिफ्रेश रेट का टच सैंपल मुझे ठीक ठाक दिखाई दिया था, वहाँ पे मेरे को कुछ भी प्रॉब्लम नहीं दिखाई दिया था। और जब मैंने स्मार्टफोन में वीडियो मूवी वगैरह देखा था वहाँ पे मेरे को कुछ भी प्रॉब्लम नहीं दिखाई दिया था। वीडियो का जो क्वालिटी भी प्रोवाइड कर रहा था ठीक ठाक, क्योंकि फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन का डिस्प्ले प्रोवाइड कर रहा है, वीडियो क्वालिटी तो अच्छा होना चाहिए। और स्मार्टफोन को जब मैंने आउटडोर में क्योंकि बाहर में यूज किया था वहाँ पे भी मेरे को प्रॉब्लम नहीं दिखाई देता है, क्योंकि 500 निट ब्राइटनेस मिल रहा है स्मार्टफोन में, इसलिए मैंने आउटडोर में बहुत अच्छी तरीके से स्मार्टफोन को यूज़ कर पाया था। चिपसेट के बारे में बात करें तो यहाँ पे रहने वाला है मीडियाटेक की तरफ से MediaTek Helio G eighty five chipset रहने वाला है। जब मैंने स्मार्टफोन में बीजीएमआई गेम को प्ले किया था बहुत अच्छी तरीके से खेल पाया था, वहाँ पे मेरे को कुछ भी प्रॉब्लम नहीं दिखाई दिया था और लैग वगैरह भी इतना ज़्यादा नहीं हुआ था जब मैंने गेम प्ले किया था।
और यहाँ पे रहने वाला एंड्रॉइड 11 का सपोर्ट, यहाँ पे एंड्रॉइड 12 का सपोर्ट होता तो, और अभी तक तो अपडेट भी नहीं आया है, तो अपडेट आना चाहिए था तो, और बहुत जल्द एंड्रॉइड 12 का अपडेट भी आने वाला है। और कैमरे के बारे में बात करें तो बैक साइड में रहने वाला है ट्रिपल कैमरा, 48 मेगापिक्सल का मेन सेंसर और 2 मेगापिक्सल का आपको यहाँ पे माइक्रो लेंस देखने को मिल जाएगा और एक एआई सेंसर। सेल्फी में 1 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। तो चलिए मैं कुछ आप लोगों को स्मार्टफोन का कैमरा का पिक्चर क्वालिटी दिखा देता हूँ। जो बैक कैमरा का सिंपल पिक्चर क्वालिटी देख सकते हो, प्रोटेक्ट पिक्चर क्वालिटी देख सकते हो, हर एक पिक्चर क्वालिटी देख सकते हो, मेरे को तो बहुत अच्छा लगा। और सेल्फी कैमरा का भी पिक्चर क्वालिटी देख सकते हो, मेरे को बहुत पसंद आया। जो सारे पिक्चर क्वालिटी देख सकते हो। तो कैमरा क्वालिटी मैं कहने वाला हूँ जिस प्राइस के आसपास आते हैं उसी प्राइस के आसपास देखा जाए तो अच्छा कैमरा क्वालिटी यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा है। और बैटरी के बारे में बात करें तो 5000 थाउजेंड एम एच की पावरफुल बैटरी मिलने वाला है और 33 वाट का फास्ट चार्जर, जो काफ़ी अच्छी बात है। जब मैंने नॉर्मल यूज किया था एक दिन से ज़्यादा टाइम यूज कर पा रहा था, और जब मेरा चार्ज भी ख़त्म हो गया था मैं बहुत जल्दी जल्दी चार्ज भी कर पा रहा था, क्योंकि यहाँ पे 33 वाट का फास्ट चार्जर प्रोवाइड कर रहा है, तो इसीलिए बहुत जल्दी जल्दी चार्ज भी मैंने कर पा रहा था। और यहाँ पे मिलता है फोर जी बी रैम के साथ sixty four G B storage. यहाँ पे आप और भी थ्री जी बी रैम बढ़ा सकते हो, क्योंकि सेवन जी बी तक रैम आप यूज कर सकते हो। और स्मार्टफोन का प्राइस के बारे में अभी बात करें तो स्मार्टफोन अभी इंडिया में मिल रहा है टेन थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ में स्मार्टफोन अभी इंडिया में मिल रहा है। और इसी प्राइस के आसपास स्मार्टफोन कैसा होने वाला है आपके लिए, अगर आपने tecno का लाभारो और कम प्राइस के अंदर सेवन जी बी रैम लेना चाहते हो, थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जर लेना चाहते हो, कैमरा अच्छा लेना चाहते हो, तो स्मार्टफोन आपके लिए बहुत अच्छा होने वाला है। ऐसे भी गेमिंग परफॉर्मेंस भी अच्छा मिलने वाला है। स्मार्टफोन में लैग वगैरह तो नहीं मिला था, तो गेमिंग के लिए भी स्मार्टफोन अच्छा होने वाला है। उम्मीद करता हूँ आज का जो वीडियो आपको थोड़ा सा पसंद आया होगा, और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो एक लाइक कर देना, और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या कर रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साइड में जो बेल आइकॉन है उसको ऑल में क्लिक कर देना मेरे से न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली न्यू फेस वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।